जो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की अपनी ओरिजिनल वारिस है, लड़ाई हो।
ओरिजिनल ओरिजिनल वारिस के है, मतलब ओरिजिनल चिराग डुप्लीकेट है क्या?
जमुई की जनता नारा लगा रही है कि देखो देखो गीदड़ भागा गीदड़ भागा, तो साधु पासवान उनका झुमका hajipur के बाजार में जरूर गिराने का काम करेगा। अपने पिता का अपमान सहकर पांच सीट पर वो मान गए। भाई और भतीजा में जिस तरह जंग छिड़ा हुआ है, गृह युद्ध, तो चिराग जी को उत्तराधिकारी रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है कि मेरे पिता की मूर्ति और बाबा साहब अंबेडकर का मूर्ति बीजेपी के नेता के द्वारा फेंका गया। चिराग जी के आंख में थोड़ा सा भी पानी यदि बचा होता, लेकिन रामविलास पासवान का दामाद अभी जिंदा है।
देखिए, लोकसभा चुनाव की घोषणा हो गई, अब एनडीए ने अपने तमाम सीटों का बंटवारा जो है अपने दलों के बीच कर दिया है। वहीं chirag paswan को पांच सीट मिले हैं, लेकिन कहीं ना कहीं pashupati kumar paras को दरकिनार कर दिया गया है। देखिए, हमारे साथ बातचीत करने के लिए अनिल साधु हैं, दलित चेहरा है, राष्ट्रीय जनता दल के बड़े चेहरे हैं और साथ ही साथ chirag paswan के जीजा जी भी हैं। साले को बड़ी जिम्मेवारी मिल गई एनडीए में, पांच सीट मिल गया, आपके चाचा जी को साइड कर दिया।
जिम्मेदारी मिली है तो उन्हें तहे दिल से धन्यवाद।
धन्यवाद।
अरे धन्यवाद तो देना इसलिए जरूरी है कि जो व्यक्ति विशेष अपने पिता का अपमान का बदला नहीं ले सका, अपने पिता का अपमान सहकर पांच सीट पर वो मान गए, इसलिए मैं धन्यवाद दे रहा हूं।
pashupati kumar paras भी तो अपने भाई का बदला नहीं लिए।
देखिए, आज जो भाई और भतीजा में जिस तरह जंग छिड़ा हुआ है, गृह युद्ध, एक का कहना है कि मैं राजनीतिक विरासत हूँ, एक का कहना है कि मैं उत्तराधिकारी हूँ। राजनीतिक विरासत कोई भी हो सकता है, लेकिन जो स्वर्गीय रामविलास पासवान का उत्तराधिकारी, जो अपने आप को कथाकथित चिराग बोलते हैं कि मैं उत्तराधिकारी हूं, तो मैं मुझसे पूछेंगे तो चिराग जी को उत्तराधिकारी रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। इसलिए नहीं है कि चिराग जी ने खुद बोला था मीडिया के घरानों में और देश के बहुजनों, देश की जनता को कि मेरे पिता का मुंह अपमान बीजेपी के शीर्ष नेता के द्वारा किया गया। चिराग ये बोले थे कि मेरे पिता की मूर्ति और बाबा साहब अंबेडकर का मूर्ति बीजेपी के नेता के द्वारा फेंका गया।
और मुझे और मेरी माँ को और मेरी बूढ़ी नानी को बीजेपी के गुंडा तत्वों के द्वारा घर से बाहर कर दिया गया। चिराग जी के आंख में थोड़ा सा भी पानी यदि बचा होता, आज भारतीय जनता पार्टी के साथ वो पांच कदम, पांच जो सीट उन्हें मिला है, वो सीट को वो उनके मुंह पर, उनके तमाचा पर फेंक देते, लेकिन चिराग जी ने ऐसा नहीं किया।
मिला है,
लेकिन मैं देश के बहुजनों को, खासकर बिहार की जनता को, मैं आपके चैनल के माध्यम से यदि कहना चाहता हूं, chirag paswan अपने पिता का अपमान नहीं लिया,
बदला नहीं लिया।
बदला नहीं लिया बीजेपी से, बाबा साहब अंबेडकर का अपमान का बदला नहीं लिया, लेकिन रामविलास पासवान का दामाद अभी जिंदा है। निश्चित तौर पर टाल ठोक कर मैं भारतीय जनता पार्टी के जहां जहां उम्मीदवार रहेंगे वहां मैं ये उनसे राजनीतिक बदला लूंगा। बाबा साहब अंबेडकर ने एक वोट के माध्यम से अधिकार दिया है।
अच्छा अनिल जी, आपका जो दिल है chirag paswan के लिए भी खुला हुआ था जब उनको सीट की बा, बातें चल रही थी कि नहीं मिलेगा तब। अब pashupati kumar paras केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे देते हैं। अब ये भी चर्चाएं हैं कि वो बीजेपी से अपना नाता जो है वो तोड़े लेंगे, तो क्या आप लोग उनको थामेंगे, उनका जो है अपने दिल में जगह देंगे?
देखिए, मुझे सूचना मिली है कि परम आदरणीय श्री pashupati kumar paras चचा जी का आज इस्तीफा हो गया है और जहां कुछ अटकलें लगाई जा रही है मीडिया घरानों में कि वो महागठबंधन खासकर आरजेडी में वो उनकी झुकाव है, वो आएंगे, तो इसमें तो हमारा नेता आदरणीय लालू जी, तेजस्वी जी फैसला लेंगे, लेकिन वो आएंगे तो मुझे खुशी होगी और मैं उनका तहे दिल से स्वागत करूंगा।
एक चीज़ है, आपने अभी खुलासा नहीं किया है, हालांकि एनडीए की सीटों की अभी बंटवारा भी नहीं हुआ है, लेकिन चर्चाएं ये भी हैं कि hajipur से दो चेहरे तो ऑलरेडी ताल ठोक रहे थे, pashupati kumar paras और chirag paswan. आपकी भी चर्चा है, एक ही परिवार से तीन तीन लोग और समाज भी एक, क्या इफेक्टिव हो पाएगा ये?
देखिए, हमारी hajipur से तैयारी उन्नीस से चल रहा है। पिछले विगत लोकसभा में हमें टिकट मिलते मिलते कट गया कोई कोई कारणवश, और लेकिन इस बार भी हम तैयारी कर बैठे हैं और वहाँ से हमारी धर्मपत्नी जो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की अपनी ओरिजिनल वारिस है, वो चुनाव लड़ेंगी। और यदि चुनाव आरजेडी टिकट देती है हमारी धर्मपत्नी आशा पासवान जी को, तो hajipur में नकली और असली का लड़ाई होगी।
ओरिजिनल ओरिजिनल वारिस के है, मतलब ओरिजिनल चिराग डुप्लीकेट है क्या?
मैं तो कह रहा हूं ना कि असली और नकली के वारिस की वहाँ, वहाँ की जनता चुनेगी।
कह रहे chirag paswan hajipur की जनता खोज रही है chirag paswan को, आप कह रहे हैं कि बेटी को खोजेगी।
hajipur की जनता क्यों खोजेगी? पहले चिराग जी जो नारा लगवाते थे कि देखो देखो कौन आया, शेर आया, तो हाजी जमुई की जनता नारा लगा रही है कि देखो देखो गीदड़ भागा गीदड़ भागा। तो जो जिस तरह hajipur स्वर्गीय रामविलास पासवान जी hajipur को अपनी माँ बताते थे, आपको याद होगा कि आ, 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 कुछ दिन पहले वो hajipur अपनी माँ को छोड़कर बिजनौर चले गए थे और बिजनौर में उनकी उनकी बहुत बुरी तरह हार मायावती जी से हुई थी। तो ऐसा नहीं हो कि chirag paswan जमुई छोड़ के जा रहे हैं, आ रहे हैं hajipur, कहीं यहाँ भी उनका झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, तो साधु पासवान उनका झुमका hajipur के बाजार में जरूर गिराने का काम करेगा।
चाचा का क्या कीजिएगा?
चचा हमारे आदरणीय हैं, अभिभावक हैं, मैं उन्हें सम्मान करता हूं। अब अब तो उन, अब उन्हें फैसला लेना है कि वो आ, क्या करते हैं, क्या डिसीजन लेते हैं।
नहीं तो अगर बाय the way pashupati kumar paras जो है निर्दलीय वहाँ से लड़ते हैं तो उनको भी इफेक्टिव होगा, क्योंकि आप भी खड़े हो जाएंगे, chirag paswan भी है और pashupati kumar paras भी रहेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा ये चुनाव।
देखिए, आदरणीय pashupati kumar paras जी का निर्दलीय क्यों लड़ेंगे? क्योंकि एक राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका खुद का पार्टी है। अब वो क्या डिसीजन लेते हैं, मैं उनके बारे में अब कैसा अभी टिप्पणी नहीं करूंगा कि वो छोड़ेंगे कि उसी में रहेंगे, क्योंकि वो तो हाँ, मोदी का परिवार उन्होंने कुछ दिन पहले बताया था। लेकिन जिस तरह बीजेपी ने परिवार को पीठ में खंजर घोंपने का काम किया, वो तो बिहार की जनता इस बार 24 में बताएगी बीजेपी को। हमें जो संविधान बचाने वाले के साथ हमें रहना है और चिराग जी और pashupati kumar paras जी का विचारधारा किसका अभी गोडसे के खानदान के लोगों के साथ है।
आपके लिए द्वार खुला, आपका द्वार खुला हुआ है उनके लिए।
मैं तो कह दिया वो हमारे आदरणीय हैं, अभिभावक हैं, वो हमारे दल में आएंगे तो तो वो हमारा नेता आदरणीय लालू जी तेजस्वी जी को फैसला करना है। यदि वो फैसला कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर हमारी भी आ, आ, वो उन, हम भी उन्हें स्वागत करेंगे।
चलिए, ये थे हमारे साथ अनिल साधु, जिन्होंने साफ साफ कहा है कि अगर pashupati kumar paras हमारे साथ आते हैं तो हम उनका स्वागत करेंगे। वहीं hajipur का चुनाव इस बार देखने को होगा, क्योंकि एक ही परिवार के तीन लोग वहां से उतरने वाले हैं। हालांकि देखना यह है कि इस बार के चुनाव में किसकी hajipur में डंका बजती है। इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे deswanews के साथ।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।